मुझाज़ी अगर किसी ने ICU से निकाला तो वो कनहया था हाला कि कनहया कुमार ने गलत बयान दे कर ही नाम कमाया लेकिन उससे हुआ ये कि सुस्त हो चुके वामपन्थियों की रफ्तार थोड़ी तेज हो गई और अब कनहया सरकार विरोधी एक ऐसा चहरा हो गए है जिने लोग सुनना तो पसंद शायद कर ले वो भी टीवी चैनलों में बैट कर लेकिन कोई उन्हें लेकर सीरियस नहीं होता अगर लोग उन्हें पसंद कर रहे होते तो फिर उन्हें लोग सभाचनाव में वोट भी मिलते लेकिन कनहया या वामपन्थी लगातार CAA के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे है लेकिन जनता अब जागरूख हो गई है और उसे ये प्रदर्शन किसी कीमत पर मंजूर नहीं तब ही तो सोशल मीडिया पर वारल हो रहे है इस वीडियो को देखिए कैसे एक बुजूर्ग वामपन्थी सरकार विरोधी बाते जनता को समझा रहे थे लेकिन जनता ने सरयाम भगा दिया उठे अब समर्धन की विरोध की बात नहीं है। कि हिल रहे हैं ना हम सुनेंगे ना हम बोलनें देंगे तो हम लोग जाए इस लिए देश के विरोध वाला कम मत किज़ें जाए आपको लग रहा है कि देश का विरोध है ठीक है चलिए गड़ी आता है वामपंथियों को समझना पड़ेगा कि कनहिया जैसी टोन और बेसर पैर की फूहर बातें बस टीवी स्टूडियो में बैटके टी आर्पी का काम करती है लेकिन जमीनी आदमी सारे आडंबर और प्रोपेगेंडा को समझता है यही वज़ा है पूरा देश ही स्विचारधारा के विरोध में और देश के समर्थन में लामबंध हो रहा है कोई वरोध में नहीं है कोई नहीं है कुछ कोणा है और और यह से गाड़ी करते होगे है कि हमारा एक पाटी का अभियान तो ठीक है वाई अगर आप लोग को रहा है कि ना हम सुनेंगे ना हम बोलनें देंगे तो हम लोग जाए यह देश के विरोध वाला काम मत किजिए आपको लग रहा है कि देश का विरोध है ठीक है चलिए गड़ी आटेगे यहां से हुआ है